नमस्कार मैं सूरेज मड़ी आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ साहित्य के चैनल पे आप से निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक करना शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अंत में बेल वाले आइकॉन को जरूर दबाएं तन्वीर गाजी लिखते हैं कि ये दिल बरबाद करके इसमें क्यों आबाद रहती हो जैसा मनिस अभी सुनाया मनिस ने कि ये दिल बरबाद करके इसमें क्यों आबाद रहती हो कोई कल कह रहा था तुम इलाहा बाद रहती है और ये कैसी ख्वाहिशें अदा कर दी मेरे मौला, ये कैसी ख्वाहिशें अदा कर दी मेरे मौला, मैं सब कुछ भूल जाता हूं अगर तुम याद रहती है। मेरे चेहरे पे फिर से ये ताने निकल लाएं, और मुम्किन है हमें गाओ भी पैचान न पाएं, हम बच्पन से ही बाहर कमाने निकल लाएं। मेरे की आख से इसे को बचाना, कहां जा रहा है ये देश हमारा। दो पक्तियों और से बाद में अपनी पोईबिल स्टार्ट करूँगी। एक ही जगा बस मैंने सभी पढ़ा है। कि चलो मानती हूँ की लड़के चिराग होते हैं, पर लड़के दे किसी का चिराग चलता है क्या। खिर्ती हुई कईया है बेतिया माप का दर्द समस्ती है बेतिया घर को रोसल करती है बेतिया लड़के आज हैं तो आने वाला कल है बेतिया हर बेती रो रो पूछ रही बेती होना क्या है एक पाप हर बेती रो रो पूछ रही बेती होना क्या है एक पाप बेती से ही तो दुनिया है बेती से ही तो घर अगना फिर क्यों बेती ये बोल रही बेती न बनाओ अब भगवा बेती होना क्या है एक पाप मा बन कर जिसने पाला है बेती बन खुशियान आई है मा बन कर जिसने पाला है बेती बन खुशियान आई है एक बहन के रूप में साथ दिया फिर भी क्यों उसके ये हाला हर बेती रो रो पूछ रही बेती होना क्या है एक पाप जो रिस्ते पर आगते हैं उस पर ये मेरी लाइन है जब दुनिया उस से चड़ती है फिर क्यों बेती ही ज़ती है जिसने दुनिया दिखलाई है हैवान नबन दिखलाओ बेती होना क्या है एक पाप बदलो ना पापा दुनिया को भाया मुझे पर उपकार करो बन कर से कल युग के मोहन हर द्रौपति की तुम लाज रखो थांच के मोहन हर द्रौपति की तुम लाज रखो Thank you झाल झाल